Hello everyone, welcome to another episode of Survival RPG 2 तो भाई पिछले episode में हम लोग इस गाउ में आये थे और हमको बहुत सारे task मिले थे यहाँ पे तो चलो भाई एक एक करके भी सबको पूरा करना है तो सबसे पहले यहाँ पे impress the magician वाला थोड़ा चेक आउट कर लेता हूं मैं यहाँ पे copper की तलवार बनाने बोला था इसने पिछली बार लेकिन भाई मुझे कही copper तो दिखा नहीं और tower access के लिए हमको यहाँ पे भी कुछ copper का ही बनाना है तो उसके लिए मुझे लग रहा है सबसे पहले हमको copper ढूड़ना पड़ेगा यहाँ पे तो copper ढूड़ने के लिए भाई हमको exploration स्टार्ट करना पड़ेगा लेकिन अभी मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे रात हो रही है तो जल्दी से काम करते हो पहले मैं सो जाता हूं ओके तो भाई यहाँ पे सुबे सुबे मैं उड़ गया हूं और अभी हमको ढूड़ना है copper तो copper कहाँ मिलेगा वो देखने के लिए हमको पहले जंगल में जाना होगा और यहाँ पे तो भाई मुझे कोई hint भी नहीं दिख रहा है कि मतलब कैसे कहीं पे मुझे copper मिल सकता है कोई mine wine भी नहीं दिख रही है और कुछ ऐसा metal की चीज भी नहीं दिख रही copper कलर की पता नहीं यहाँ पे यह कीड़ा मारने से कुछ अरत तेरी यहाँ पे जाने से damage मिल रहा है तो यह कुछ जहरीली चीज है यहाँ पे तो नहीं जा सकते अभी तो एक काम करते हैं इसको यहीं से मारता हो मैं रूको तो भाई यहाँ पे यह लोग जितने कमजोर दिख रहे हैं उतने यह लोग है नहीं और यह बहुत जल्दी मेरी health कम कर रहे है तो रूको सबसे बहले तो मुझे यह fish equip करना पड़ेगा तो हमने equip कर लिया है और अब इसको मारने की कोशिश करता हूँ मुझे वैसे लगता तो नहीं है कि इससे मुझे कोपर वापर मिलेगा लेकिन फिर भी इसको अब इतना मार दिया है तो यह आकरी hit भी मार ही देता हूँ तो अब देखते हैं हमने इससे क्या असिल किया भाई हमने इससे क्या हसिल किया तो फ्रफिली बार मैंने देखा था अभी पता नहीं यहां पर दीख तो नहीं रहा है मुझे तो ठीक है इसको रहने देते हैं और हम लोग अभी थोड़ा आगे explore करेंगे देखते हैं कि भाई यहाँ पे copper से related कोई चीज हमें दिख रही है क्या वो देखो वो एक कीड़ा है वो दिन में ही दिखता है ये वाला और उस दिन हम खेल रहे थे तब मुझे रात में भी एक दिखा था वो थोड़ा अलग था लेकिन पता नहीं भाई इन्नों को ने second part में क बहुत सारा मतलब जंगल है लेकिन उसको explore करने के लिए वहां पर गुसना पड़ेगा है लेकिन गुसने का तो कोई रास्ता मुझे दिख नहीं रहा है यहां पर पानी वाला रास्ता है मेरे ख्याल से अगर हम गुफा के अंदर जाए तो यहां पर पहाड़ी के उपर आ सक होंगा पहले यहां से थोड़ा सा मैं यह कलेट कर लेता हूं जल्दी जल्दी क्ले की चीज़े बनाने के लिए काम आएंगे ओके फटा फट यहां से पूरा का पूरा एक ख्ले उठा लेते हैं अभी हम लोग जाएंगे थोड़ा इस तरफ यह मुझे याद नहीं कि हमने प यहां था यह गेट है और यहां से हम लोग बाहर निकल सकते हैं और यहां पर निकलने के बाद यहां पर एक और जंगल है और यह जंगल में यह देखो यह वाली चीज मैंने मतलब देखी ऑफ लाइन थोड़ा में खेल रहा था something is required here okay यहां पर कुछ चाहिए मतलब इसको तो अभी हम खोल नहीं सकते मतलब वहां पर घुस नहीं सकते वो तेरी यहां पर क्या है भाई okay desert ठीक है यहां पर मुझे उमीद लग रही है कुछ मिलने के लेकिन यह जंगल में भी हम नहीं गुस पारें इस साइड के यहां पर भी कोई एंटर्स नहीं है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है भाई okay तो यहां पर इस desert के अंदर हम लोग जाके दिखते हैं यहां पर शायद हमको copper से related कुछ तो मिल जाएगा okay भाई यह क्या यहां पर dinosaur dinosaur रहते थे क्या इतने बड़े बड़े कंकाल क्यूं पड़े हुए यहां पर okay पता नहीं कौन से राक्षसों के कंकाल है और मैं जानना भी नहीं चाता है कौन से राक्षसों के कंकाल है क्यूंकि यहां पर यह और छोटे छोटे राक्षस आ गए हैं यह कीडे भाई बहुत खतरनाक है तो इनसे पंगा लिये भी न मैं जल्दी से यहां पर अंदर गुस इससे शायद कुछ नया हम लोग craft कर पाएंगे इसको मारते हैं अरे यार यहाँ पे candles वाला भी चीज है पिछले वाले गेम में candles का कुछ नहीं तयार इसमें इन्होंने candles का दे दिया है भी इसका भी जंजट हो गया है पर ठीक है दो है अभी भी हमारे पास तो दिक्कत वाली कोई बात है नहीं यहाँ पे भी spiders है यहाँ पे जाना चाहिए कि नीरू को वहाँ पे नहीं जाते हैं पहले पहले यहाँ पे आगे जाते हैं पूरा end तक explore करेंगे पहले कि यह गुफा में है क्या फिर उसके बाद इसके कोने चान मारेंगे तो ओके यहाँ से यह मैं लाइकन उठा लेता हूँ और इसको मार देता हूँ ओके अभी हम लोग आगे बढ़ सकते हैं और यहाँ पर आ सकते हैं और हम बिल्कुल सामने आ गए भाई यह तो मतलब गुफा तो बहुत छोटी है यह मैं कोना कोना चान मारने के बात कर रहा था यहाँ पर जादा कोने ही नहीं है ठीक है इसको मारते हैं और यहाँ से निकलते हैं रूको रूको एक सेकेंड यहाँ से निकलने से पहले वो एक कोना छूड़ गया है मेरे ख्याल से जो मैंने अभी अभी मिस किया था और यहाँ पे मेरा कैंडल खतम हो रहा है जल्दी जल्दी करना पड़ेगा तो तेरी और यहाँ पे देखो दुश्मन आ गये हैं रास्ता रोकने यह इसको हटाओ पहले ओके हम लोग आगे निकल सकते हैं अभी यहाँ से यह लाइकन उठा लो और यहाँ पे एक और स्लाइम अरे यह कई यह भी मेन गुफा में कनेक्ट तो नहीं हो रहा है न आशायद यार यहाँ पे तो कुछ नहीं है भाई मेरे को मिलेगा भी कॉपर यह निकल लेता हूँ यह निकल लेता हूँ इसको मार देता हूँ यह निकल लेता हूँ इसको भी मारी देता हूँ ओके तो ऐसा लगता है कि यहाँ पे अंदर कुछ नहीं है और होगा भी तो अभी हमारे पास मतलब कोई clue नहीं है कि यहां पे कुछ है कि नहीं तो इसलिए मैं मैं जलदी से यहां से भागने वाला ओके यहां से निकल जाते अइल्राइट और यहां पे रात हो रही है रात हो रही है और मुझे थेक करना थे कि यहां पर कौन से टाइप का मॉब रात को घूमता है जिसले आज रात को हम लोग सोने ने वाले हैं आज रात को हम लोग थोड़ा एक्स्प्लोर करेंगे ओके यहां पर भी पानी है यहां पर एक मचली पकड़ के देखता हूं कौन से टाइप की मचली मिलेगी ओके पगड़ लिए और ये नॉर्मल टाइप किये ठीक है यार इसमें इनोंने मतलब अलग तरह की मचली नहीं डाली ठीक है कोई बात नहीं टावर में जा सकता हूं नहीं टावर में जाने के लिए तो चाबी चाहिए थी ओके रात हो गई है अभी और ये कीड़े मुझे यहां से जाने नहीं देंगे ऐसा मुझे लग रहा है लेकिन मैं कैसे न कैसे करके यहां से भाग जाओंगा तो भाई हम लोग बाहर आ गए और ये देखो ये हैं यहां के मॉब्स इनको मारते हैं देखते हैं कितने ताकत वर है ये लोग लेकिन ये एक तो मैं मारी दूँँगा जितना मुझे लग रहा है इसको तो मैं खतम कर सकता हूँ आजा बिटा शिट भाई मुझे लगा था मैं खतम कर दूँँगा लेकिन नहीं कर पाया तो कोई बात नहीं जलदी से जाके सो के आता हूँ ओके तो गाई इस पिछली रात को जितना भी एक्स्प्लोर किया था उस हिसाब से तो मतलब मुझे ऐसा लग नहीं रहा कि यहां पर हासपस मुझे कॉपर मिलेगा तो आज मैं थोड़ा सा क्या करने वाला हूँ आज पहले तो इनसे पूछूंगा थोड़ा सा कुछ यह लोग हिंट विंट देते हैं क्या और यहां से कुछ निकालने का जरिया है नहीं यहां से तो सिर्फ पानी निकलेगा तो कॉपर ढूड़ने से पहले में वह पेड़ वेड़ का कुछ करना चाहूंगा तो यहां पर देख लेते हैं हमको स्पाइडर वेब मिला है तो अभी हम लोग कुछ नया बना पाएंगे अरे हां यार ब्रीज बनाने का रेसिपी खुला नहीं अभी तक तो हमको ब्रीज का वहां पर पिछले वाली जगे पर दिखा था कुछ तो यहां पर हमने मोटार बना लिया के मोटार बना के दिखते हैं रॉक पुली तो ठीक है वेज के लिए काम आएगा तो यहां पर मैंने recipe में देखा, तो यहां पर कोई recipe तो नहीं दिखा रहा है, लेकिन भाई देखो, यहां पर हमारे पास यह कुछ चीजें, जिनका हम नहीं तक इस्तेमाल नहीं किया, जैसे कि यह dead larva है, यह कुछ बता रहा है, कि special component to create poison, तो यह इसका तो कोई recipe आया नहीं, औ मोटार में भी crafting material also used to contain melted metal, तो यह तो metals related चीजें हैं, लेकिन हमारे पास कोई option नहीं आया, तो मुझे पता तो नहीं अभी क्या करना है, रुको थोड़ा सा मुझे शायद research करके ही आना पड़ेगा, ओके, तो guys, यहां पर मुझे amphora की recipe दिख गई है, मैं थोड़ा सा आंदा ह मुझे पहले दिखा नहीं था, यहां पर fire needed करके लिखा हुआ है, तो मुझे और कुछ यहां पर दिखनी रहा अभी, तो मैं काम करने वाला हूँ, अभी मैं amphora बनाने वाला हूँ सबसे पहले, उसके बाद यहां पर पानी वाने डाल के देखने वाला हूँ, यहां पर क्या उगता है, और उसके बाद धूड़ेंगे copper, तो जल्दी से पहले हम लोग आग के पास जाएंगे, तो हम लोग आ गए अपने अड़े पे, और अभी यहां पर थोड़ा सा अपना काम करते हैं, सबसे पहले यहां पर empty amphora बना लेते हैं, कितने बना सकते हैं हम लोग, तीन, बना सकते हैं, धों यह बना सकते हैं, और और बना सकते हैं क्या, नहीं और आग चाहिए रहेगी, तो ठीक है, fugir पर अपने पास भाई, ढीव वना लेता हूं, और और ढ़रू बन जाए, और मजया आजाएं गा, रिरें नहीं एक ही बनेगा ठीक है और थोड़ा आग बना लेता हूं के और एक और एमफोरा नहीं बनेगा अ ख़तम हो गई अच्छा ठीक है भाई तो हमारे पास कितनी बन गई है चलो देख लेते MTM4A 3 बन गई है तो यहाँ पर हमको ना एक ladder भी लगने वाला है जो अभी मैं थोड़ा सा research करके आया है तो वहाँ पर मुझे पता चला लेकिन ladder बनाने का भी recipe अभी तक आया नहीं ओके यहाँ से तो पानी नहीं भर सकते हैं ठीक है तो मैं आपको मिलता हूँ सोच रहा था यहाँ पर कौन से टाइप का पेड़ उगने वाला है थोड़ा अजीब सा भी लग रहा है यह मिटी को देखके चलो पाने डाल देते हैं मैं उमीद कर रहा हूँ कि ऐसा कुछ हो जो हमको आगे बढ़ने में मदद करें गेम में इनको उगने में भी टाइम लगेगा यार सीडी की रेसीपी मिल जाती तो ओके वाटर आ गया है इससे शायद कुछ खुल खुल जाए ओके तो भाई यहाँ पर कुछ चीज़े उग गई है यह मेरे ख्यार से अब गे हुए यार गे हुए नहीं होना चाहिए क्या है यह कट क्यों निराब यह अच्छे अभी तक उगा नहीं है ठीक है इसको उगने देते हैं तब तक थोड़ा सा लकड़ी वकड़ी काट लेता हूँ ओके तो गाईस मैं आगया हो लकड़ी वकड़ी काटके और यहाँ पर देखते हैं क्या है वहाँ यह वीटी है भाई मुझे लग रहा था पता नहीं कौन से टाइप का जाड़ होगा कुछ जादू ही वगरे उससे मुझे कुछ और क्राफ्टिंग रेसिपी मिलेगी लेकि अच्छा हां रुको रुको यह तो मैंने सोचा नहीं था जल्दी से पहले यहाँ पर आते हैं और थोड़ा सा यहां से पानी निकालेंगे पहले हम लोग पानी निकाल लिया है और फिर से थोड़ा गलू बनायेंगे ओके इस से आएगा स्ट्रॉंग रोप ओके तो लाडर ओकेई तो ऐसे हमको दो strong rope चाहिए होंगे एक और बना सकते हम जल्दी से यहाँ पर बनाता हूं और यहाँ पर एक और strong rope बनाने के लिए क्या चाहिए glue ठीक है ओके तो गाईज हमारे पास आ गई है recipe ladder की तो जल्दी से इसको craft करते हैं ओल्राइट हमारे पास आ गया है ladder उससे bread अच्छा bread का तो already शायद wheat से खुल गया होगा चलो इसका भी खुल गया है recipe और मुझे लगता है कि अब हम लोग copper ला पाएंगे ओके तो गाईज हम लोग अभी जा सकते हैं copper लेने और copper कहाँ पर हमको मिलेगा उसका रास्ता मुझे पता चल गया है तो उसके लिए सबसे पहले आपको इस गुफा में जाना होगा और जल्दी से यहां से पार कर लेते हैं बाई ओके यहां से इनको थोड़ा सा दूर भगाते हैं और इनसे आगे निकल जाते हैं ओके तो गाईज हम लोग उसी रास्ते जा रहे हैं जहां पे पिछली बार हमने वो metal का piece ढूंडा था तो वहां पे जल्दी से हम लोग निकलेंगे पहले यहां से इस गुफा से और फिर मैं आपको बताता हूँ कि copper का मिलने वाला है तो हम लोग आ गए और यहां पे देखो एक ladder का sign आ रहा है तो यहां पे जल्दी से ladder लगा देते हैं एक और लगा देते हैं और अभी हम लोग यहां पे अंदर जा सकते हैं अच्छा तो यहां पे भी candle के जरूरत है लेकिन मेरे पास अभी एक ही है तो ओ शिट यू निड़ पिकाक्स टू पिक अप कॉपर अरे यार अपने पास तो पिकाक्स नहीं है ओके भाई यहां पे थोड़ा सा अभी दिक्कत हो गया है हमारे पास एक भी पिकाक्स नहीं है तो पहले हमको पिकाक्स बनाना पड़ेगा तो ठीक है पहले यहां से निकलते हैं अपने side चलते हैं तो यहां पे जो यह बोन है यह हमको लगने वाला है तो यहां पे जितने भ उपर क्या था अच्छा सॉरी मुझे लगा कि वो उपर कुछ ग्रीन ग्रीन दिख रहा था उस पहाड के लेकिन ऐसा कुछ नहीं है ओके तो गाइस मैं वापिस आ गया हूँ और मैंने सारा सामान जमा कर लिया है जो हमको पिकाक्स बनाने के लिए चाहिए तो जल्दी से इसको बना लेते हैं ओके, तो pickaxe बन गई, अब जल्दी से उपर जाता हूँ, और यहाँ पे अंदर से जल्दी से मैं वो ले लेता हूँ, अपना copper, ओके, यहाँ से एक, वैसे sword बनाने के लिए कितना copper चाहिए होगा, वो तो मुझे पता नहीं है, बस यहाँ पे जितना मिल रहा है, उतना उठा लेता हूं फटाफट होगे तो गाइज यहां पर मैंने 20 कॉपर जमा कर लिया है तो मुझे लगता है इतना काफी होना चाहिए यहां पर एक और ले लेता हूं अच्छा इसको जो चाहिए था वो हमने लाके दे दिया शायद तो यार कॉपर वाला रिक्वेस्ट किसने किया था कॉपर का सोर्ड यह मजिशन को इंप्रेस करने के लिए बनाना था और टावर एक्सेस के लिए मुझे इसको थोड़ा कॉपर की चाबी अभी बना के देनी थ किसा एसा कुछ था तो पहले यह काॉपर के चाबी वाले के पास चलते हैं उकWS यहां पर होना चाहिए यहीं पर होगा हाँ यह रहा इससे बात करते हैं एट इसे निड़ तो पहले रात हो रही है, सो क्या आता हूँ ओके तो guys, यहाँ पर हमारे पास coal की कमी थी और वो मैंने यहाँ पर गुफा के अंदर जा कर ले आया हूँ और अब हम लोग बना सकते हैं यहाँ पर melted copper तो यहाँ पर दिखा रहा है हमको melted copper लेकिन उसके लिएक motor भी चाहिए fire भी चाहिए, ठीक है तो पहले तो मैं motor बना लेता हूँ ओके, तो हम लोग आ गए है furnace वाले बंदे के घर में, और भाई यार हमारे पास आग इसी गाओं में मौजूद थी, लेकिन मैं फिर भी बार-बार वो अपने पुराने location पर जा रहा था आग के लिए, जबकि यहाँ पर हम लोग हर आग वाला खाम कर सकते थे तो एक काम करते हैं, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बना लेते हैं molten copper, हाँ, यह रहा melted copper, ओके, इसको एक craft कर लेते हैं और एक craft कर लिया है इससे copper armor भी बन सकता है ओके, लेकिन अभी फिलाल मुझे sword चाहिए copper की तो उसका कुछ recipe नहीं आ रहा है क्या, नहीं उसका तो नहीं आ रहा है तो एक काम करते हैं, जिसने हमको copper का वो मांगा था, melted वाला उसको हम देके आते हैं पहले यहाँ पे टिक आ गया है इसका मतलब हम उसको भी दे सकते हैं तो जली से पहले उसको देके आते हैं यहाँ पे होगा उसका घर येलो भाई, तुमारा मैंने copper ले आया हूँ Thanks, here is the key to the tower The place is haunted, so take care Okay, तो You should find a special book within, bring it to me I want to study it तो अभी हमारे पास tower की चा भी आ गई है और चलो अभी पहले तो बाहर निकलते हैं फिर बात करते हैं मैंने तो सोचा था कि इस episode में copper की sword बना लूँगा लेकिन अभी लगता नहीं, अभी लगता है कि और भी चीज़े चाहिए होंगी copper sword बनाने के लिए क्योंकि अभी तक recipe unlock नहीं हुई है तो मुझे लगता है कि हमको ये episode यही पे end करना चाहिए अगले episode में हम लोग जाएंगे tower में उसको explore करेंगे और देखेंगे कि हम copper sword कैसे बना सकते हैं, तो इस episode को यही पे end करते हैं, अगर आपको episode ज़रा सभी पसंद आया तो वीडियो को like कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ share कीजिए मैं मिलूँगा आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए, good bye